Hello everyone and welcome to our new video. तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि C++ में हम Basic Input और Output कैसे करते हैं। तो C++ जो होता है हमारा, बेसिकली इसमें कुछ इनबिल्ट लाइब्रेरीज होती हैं जो कि हमें इनपुट और आउटपुट करने में पर हेल्प करती है। तो C++ में बेसिक कुछ इनबिल्ट लाइब्रेरीज होती हैं जो कि बेसिकली इनपुट और आउटपुट हमें करने में मदद करती हैं। तो जो इनपुट आउटपुट होता है वो बेसिकली होता है बाइट्स की वजह से, जो सीक्वेंस ऑफ बाइट्स होती है, सीक्वेंस ऑफ बाइट्स। इन्हीं सीक्वेंस ऑफ बाइट्स को हम कह देते हैं streams. तो अगर हम ध्यान से देखें, जो हमारा C++ है, यहाँ पे जो हमारा इनपुट आउटपुट होता है ये होता है streams की वजह से। अब दो इस टाइप की streams होती है, एक होती है इनपुट स्ट्रीम और दूसरी होती है आउटपुट स्ट्रीम। तो अगर हम देखें जो हमारे इनपुट स्ट्रीम है, इसमें जो हमारा फ्लो ऑफ डेटा होता है वो हमारा होता है इनपुट डिवाइस से प्रोग्राम की ओर। तो ये होता है इनपुट डिवाइस से मेमोरी की ओर। मेमोरी कौन सी मेमोरी? जो हमारा प्रोग्राम में मेमोरी यूज होती है उसकी तरफ। वहीं अगर हम आउटपुट स्ट्रीम को देखें तो यहाँ पे हमारा जो फ्लो ऑफ डेटा होता है वो हमारा मेन मेमोरी से आउटपुट डिवाइस की तरफ होता है। तो मेन मेमोरी से किधर की तरफ होता है? ये होता है हमारा आउटपुट डिवाइस की तरफ। तो जो स्ट्रक्चर हमारा होता है वो कुछ इस टाइप से होता है। सबसे पहले हमारा इनपुट डिवाइस रहती है। इनपुट डिवाइस से हमारा डेटा किधर फ्लो होता है, वो हमारा जाता है मेन मेमोरी की तरफ। फिर मेन मेमोरी में हम क्या करते हैं, कुछ ऑपरेशंस करते हैं, डेटा की प्रोसेसिंग करते हैं, उसके बाद वो डेटा हमारा जाता है आउटपुट डिवाइस की तरफ। तो हमें इनपुट आउटपुट करने के लिए कुछ Header फाइल को इंक्लूड करना पड़ता है। तो आपने देखा होगा कि जब हम अपना प्रोग्राम लिख रहे थे तो वहाँ पे हम लिख रहे थे हैज़ इंक्लूड iostream. वहाँ पे हम क्या कर रहे थे, एक Header फाइल इंक्लूड कर रहे थे हैज़ इंक्लूड iostream.
ये Header फाइल हमने iostream को इंक्लूड किया था। तो iostream हमारा क्या होता है बेसिकली, इसका फुल फॉर्म होता है input output स्ट्रीम। ये हमारा इनपुट लेने में और आउटपुट देने में हेल्प करता है। अब इसके अंदर कुछ फंक्शंस होते हैं जैसे cin, cout, cerr। तो ये जो कुछ फंक्शंस है ये हमारा बेसिकली input output में हेल्प करते हैं। cin हमारा किस काम आता है? cin हमारा काम आता है इनपुट लेने के, to take input. cout कहाँ काम आता है? cout हमारा काम आता है to print output, output print करने के काम आता है। और हमारा जो सी ई आर आर है और एक और होता है हमारा सी लॉग, ये दोनों हमारा जो काम आते हैं वो आते हैं हमारा एरर्स को डिस्प्ले कराने में। ये दोनों किस काम आते हैं? To display errors. तो ये जो चार फंक्शंस हैं ये हमारे होते हैं बेसिकली iostream के अंदर। तो हम जैसे ही लिखते हैं हैज इंक्लूड iostream, तो हमारा प्रोग्राम क्या करता है, cin, cout, cerr और सी लॉग को कॉल कर लेता है और इनको हम कहीं पे भी यूज कर सकते हैं। फिर एक और हमें जो यहाँ पे फाइल पढ़नी है, एक और Header फाइल पढ़नी है, वो है हैज इंक्लूड fstream. तो input output स्ट्रीम जो है iostream, ये बेसिकली जो input output करता है ये कहाँ से करता है, ये input output लेता है user से। इनपुट लेता है किससे? user से। और आउटपुट कहाँ करता है? टर्मिनल में। अब अगर हम fstream को यूज करते हैं तो इसकी मदद से हम किसी भी फाइल में राइट कर सकते हैं या रीड कर सकते हैं। तो हम किसी भी फाइल को रीड कर सकते हैं, रीड अ फाइल, या फिर हम किसी भी फाइल को राइट कर सकते हैं। तो ये हम किसकी मदद से कर सकते हैं? fstream से। इसका फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है फाइल स्ट्रीम। तो हमारा fstream किस काम आता है? fstream हमारा काम आता है कोई भी फाइल का डेटा रीड करने में और किसी भी फाइल में डेटा राइट करने में। उसके अलावा एक और Header फाइल होती है जो कि होती है iomanip। iomanip, iomanip हमारी काम आती है मैनिपुलेटर्स यूज करने में। मैनिपुलेटर्स मतलब जैसे हमने कभी डेसिमल प्रिंट करने की सोची, डेसिमल वैल्यू। अब वो डेसिमल वैल्यू क्या थी? Zero point zero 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 one zero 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 zero, कुछ इस टाइप के। अब हम चाहते हैं कि ये पूरा ना प्रिंट होके one two three four five six, सिर्फ डेसिमल के बाद छह प्लेसेस तक वैल्यू प्रिंट हो, उसके बाद कुछ भी हो उसको हम क्या कर देंगे, डिस्कार्ड कर देंगे। तो इसके लिए हम क्या यूज करते हैं, इसके लिए हम यूज करते हैं सेट प्रिसीजन का। उसके अलावा हम एक और यूज करते हैं उसके अलावा हम set width, set W use करते हैं, इसका फंक्शन सेट प्रिसीजन यूज करते हैं। तो ये बेसिकली हमारे मैनिपुलेटर्स होते हैं जो कुछ डेटा को हमारे आउटपुट को इफेक्टिव वे में प्रिंट करने के लिए यूज होते हैं। तो ये तीन फाइल है हमारी, hash include iostream, hash include fstream मतलब iostream, fstream और iomanip, ये तीनों Header file हमारी डेटा को इनपुट आउटपुट कराने में हेल्प करती हैं। तो चलिए अब हम एक सिंपल सा प्रोग्राम देखते हैं जो कि कुछ वैल्यूज को इनपुट लेगा और उसके बाद आउटपुट कुछ हमारा प्रिंट करेगा। तो अगर हम प्रोग्राम लिखते हैं किसका, टू सम टू नंबर्स। अगर हम दो नंबर के प्रोग्राम, दो नंबर्स को सम करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, अगर हम इसका फ्लो चार्ट देखें तो वो कुछ इस प्रकार से होगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस प्रकार के हमारे स्ट्रक्चर होगा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो नंबर्स को रीड करेंगे, दो नंबर्स को रीड करेंगे, उसके बाद उनको हम किसी वेरिएबल में स्टोर करेंगे, उसके बाद हम दोनों वेरिएबल्स का सम कर देंगे और उसके बाद जो हमारा आउटपुट होगा उसे हम क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने प्रोग्राम को एंड कर देंगे। तो चलिए इसके लिए प्रोग्राम लिखते हैं। सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, किसी भी प्रोग्राम में हम सबसे पहले Header file को इंक्लूड करेंगे। तो हैज इंक्लूड iostream. तो ये करे, क्या करेगा, ये हमारे इनपुट आउटपुट स्ट्रीम इस Header file को इंक्लूड कर देगा हमारे प्रोग्राम में। Next line using namespace std, standard namespace library को हम यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं। उसके बाद क्या करेंगे, इंट मेन के अंदर आएंगे। इसके अंदर हम क्या करेंगे, अब हमको user से इनपुट लेना है। तो user से जब भी हम कोई इनपुट लेंगे तो उस इनपुट को हम, जो हम user से इनपुट लेंगे कभी भी, उसे हम हमेशा किसी वेरिएबल में स्टोर करेंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले वेरिएबल बनाना। जैसे user से हमने इनपुट लिया ए बी सी, तो इसे हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल में स्टोर करेंगे जो कि किस डेटा टाइप का होगा, स्ट्रिंग डेटा टाइप का। अब हमने अगर user से इनपुट लिया ए, सॉरी ए नहीं, अगर हमने इनपुट ले लिया टू, तो हम क्या करेंगे, एक इंट डेटा टाइप के वेरिएबल में इसको स्टोर करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमें दो नंबर का सम करना है, तो हम यहाँ पे आएंगे और दो वेरिएबल्स बनाएंगे इंटीजर टाइप के। तो सबसे पहले एक वेरिएबल बनाते हैं इंट ए, उसके बाद क्या करेंगे, एक और वेरिएबल बनाएंगे इंट बी।
ठीक है, अब हम चाहते हैं इसकी वैल्यू हमें user दे, तो हम क्या लिखेंगे, हम वैल्यूज लेने के लिए हमेशा यूज करते हैं cin का, तो हम लिखेंगे cin। उसके बाद यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू चाहिए, ये इंसर्शन सॉरी एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर लगाएंगे। उसके बाद हमें जिस भी चीज़ की वैल्यू चाहिए हम वो लिख देंगे, तो ए। उसके बाद हमें और बी की भी वैल्यू चाहिए तो हम क्या करेंगे, फिर से एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर लगाएंगे और बी लिख देंगे। तो ये क्या होगा, ए में हमारी जो user फर्स्ट वैल्यू देगा वो आ जाएगी और बी में जो हमारा user सेकंड वैल्यू देगा वो आ जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमें a प्लस बी को प्रिंट कर देना। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक और वेरिएबल बनाएंगे इंट सम। सम में हम क्या करेंगे, बेसिकली इन दोनों का सम स्टोर करेंगे। तो sum is equal to A plus B, तो सम में हमारे ए प्लस बी आ जाएगा और उसके बाद हम ए प्लस बी को प्रिंट कर देंगे, यानी हम cout सम कर देंगे, तो ये हमारा प्रिंट हो जाएगा। तो ये हमारा बेसिक प्रोग्राम था सम का। अब अगर हम क्या करेंगे, इसको अगर हम इनपुट दें क्या, फाइव और फोर, दो इनपुट अगर हम दें इसे, कैसे देंगे इनपुट, फाइव और फोर, तो होगा क्या, सबसे पहले हमारा प्रोग्राम चालू होगा, iostream को इंक्लूड करेगा, नेम स्पेस एसटीडी का यूज करेगा, इंट मेन के अंदर आएगा। प्रोग्राम जो हमारा चालू करता है कंपाइलर, वो हमेशा चालू करता है मेन से रीड करना, तो वो मेन के अंदर आएगा। इसके अंदर आके क्या देखेगा, हम उसको बोल रहे हैं एक ए नाम का वेरिएबल बना दो, तो ए नाम का वेरिएबल वो बना देगा किस डेटा टाइप का, इंट डेटा टाइप का। फिर वो बी नाम का वेरिएबल बनाएगा किस डेटा टाइप का, इंट डेटा टाइप का। फिर हमने क्या बोला, सी इन ए, तो पहली वैल्यू जो तुमको इनपुट मिले उसे तुम ए में स्टोर करा दो। तो हमें पहली वैल्यू क्या मिल रही है, हमें पहली वैल्यू यहाँ पे मिल रही है फाइव, तो इस फाइव को हम स्टोर करा देंगे कहाँ पे, ए पे। तो हमारी a is equal to five value हो जाएगी। सेकेंड वैल्यू जो है हमारी उसको इक्वल करा दो बी के, तो फोर जो है हमारा उसको हम स्टोर करा देंगे बी में। उसके बाद हमने क्या बोला, एक वेरिएबल बना दो सम, तो हमने एक एम्प्टी सम वेरिएबल बना दिया। अब हमने बोला sum is equal to A plus B, तो सम को हम ए प्लस बी के इक्वल कर देंगे, तो ए प्लस बी यानी फाइव प्लस फोर नाइन, तो सम की वैल्यू क्या हो जाएगी, नाइन हो जाएगी। नेक्स्ट लाइन में हमने क्या बोला, cout इंसर्शन सम, तो क्या करेगा ये नाइन हमारा टर्मिनल में प्रिंट कर देगा। तो चलिए अब हम चलते हैं अपने वी एस कोड पे और इसे अब हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं। तो हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड के अंदर। ये हमने अपनी जो इससे पहले वाली प्रोग्राम फाइल बनाई थी जिसमें हमने ग्लोबल और लोकल वेरिएबल को देखा था। अब हम एक नई फाइल बनाएंगे और इसे हम सेव करेंगे किस नाम से, इसे हम सेव करेंगे sum of two numbers, sum of two numbers dot C P P. हमेशा डॉट CPP लगाना ना भूलें। उसके बाद हम इसे सेव कर दें। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे सम के प्रोग्राम के लिए, सबसे पहले हम Header files को इंक्लूड करेंगे। तो हैज इंक्लूड, उसके बाद कौन सी फाइल है, iostream, तो iostream ये हमारी फाइल हमने इंक्लूड कर दी। फिर क्या, using namespace S T D, standard namespace library को हम यूज करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट लाइन में हम क्या करेंगे, इंट मेन में अपने आएंगे और मेन के अंदर हमको क्या करना है, मेन के अंदर आने के बाद हमें दो वेरिएबल्स बनाने, इंट ए और इंट बी। तो हम क्या कर सकते हैं, इंट ए एक बार और इंट बी दो बार, इस टाइप से हम बना सकते हैं। या फिर हम एक और अल्टरनेटिव इसका यूज़ कर सकते हैं कि इंट बी को, बी को अलग से ना डिस्क्राइब करके इंट ए के बाद हम एक कॉमा लगाएं और यहीं पे हम बी लिख दें। तो यहाँ पे हमारे दोनों वेरिएबल एक ही लाइन में डिक्लेयर हो गए हैं। फिर हम क्या करेंगे, फिर हमको यहाँ पे इनपुट लेनी है ए और बी की वैल्यू। तो हम क्या करेंगे, लिखेंगे cin, उसके बाद ए, उसके बाद किसकी वैल्यू लेनी है, बी की, तो बी, उसके बाद सेमीकॉलन लगा देंगे। तो इस स्टेप में क्या हो रहा है, इस स्टेप में हमको ए और बी की वैल्यू मिल रही है। फिर हम क्या करेंगे, एक और वेरिएबल बनाएंगे इंट सम। अब इसकी वैल्यू हमको ए प्लस बी के इक्वल करनी है, तो या तो हम इसी लाइन में कर दें int sum is equal to A plus B, ये भी सही होगा, ये हमारा सही स्टेटमेंट है। या फिर हम इंट सम इस लाइन में लिखें और यहाँ पे sum is equal to A plus B कर दें, ये भी हमारा करेक्ट वे है। तो या तो हम डिक्लेरेशन और वैल्यू की जो इनिशियलाइजेशन है वो अलग-अलग करें या तो एक साथ करें, कोई फर्क हमारे प्रोग्राम में नहीं पड़ेगा। अब हमने क्या किया, सम में ए प्लस बी की वैल्यू स्टोर कर दी। अब हमें सम को प्रिंट करना है, तो हम क्या लिखेंगे, cout, उसके बाद इंसर्शन, उसके बाद क्या प्रिंट करना है, सम। तो ये क्या करेगा हमारा, ये हमारा सम प्रिंट कर देगा। अगर हम इस प्रोग्राम को रन करें तो ये हमसे इनपुट मांग रहा है दो वैल्यूज, हमें दो वैल्यूज की इनपुट देनी पड़े। तो अगर हम फर्स्ट वैल्यू टू दे देते हैं और सेकंड वैल्यू थ्री दे देते हैं तो हमको आउटपुट फाइव मिल जाएगा। तो ये हमारा सिंपल एडिशन का प्रोग्राम था। अब हमें इसी, हम इसे और ब्यूटीफुल वे में बना सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, ए की वैल्यू लेने से पहले हम user से बोलेंगे enter the value of A. तो हम क्या करेंगे, जैसे ही हमें, हम ए इनपुट ले रहे हैं, इससे पहले क्या बोलेंगे, इससे पहले हम प्रिंट करा देंगे enter the value of A. तो कोट्स के अंदर हम जैसा लिखते हैं उसी टाइप का प्रिंट होता है। तो कोट्स के अंदर हम लिखेंगे एंटर वैल्यू ऑफ ए। उसके बाद हम क्या करेंगे, जनरली हम cout का जब भी यूज करते हैं हम एंड, एंड एल का यूज करते हैं। एंड एल किस काम आता है कि हमारा ये enter the value of A लिखने के बाद वो नेक्स्ट लाइन में हमारा मूव ऑन कर जाता है टर्मिनल में, तो जो हम इनपुट देते हैं वो नेक्स्ट लाइन में देते हैं, तो हमारा प्रोग्राम और ब्यूटीफाई होके देखता है। तो हम एंड एल लिख देते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब ये हमारा सबसे पहले प्रिंट होगा enter the value of A.
अब अगर मैं इस प्रोग्राम को सेव एंड रन करूं तो सबसे पहले आया enter the value of A. अब हम क्या करेंगे, ए की वैल्यू दे दी, लेकिन हमारा enter the value of B नहीं आया, तो मतलब यहाँ पे जो टू है वो ए में स्टोर हो गया। अब अगर मैं थ्री लिखूँ तो अभी भी हमारा आउटपुट परफेक्ट है। तो हम क्या करेंगे, enter the value of A, उसके बाद ए इनपुट लेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे enter the value of B, उसके बाद हम बी इनपुट लेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, ये जो इन दोनों को एक साथ इनपुट ले रहे हैं तो हम इस बी को इनपुट नहीं लेंगे। क्या करेंगे, जैसे हमारा ए इनपुट हो जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हम लिखेंगे C out enter the value of B, enter the value of B. तो ये क्या करेगा, उसके बाद हम एंडल करा के लाइन ब्रेक कर देंगे। ये लाइन ब्रेक करने का ये क्या करेगा, ये हमारा enter the value of B print कर देगा। फिर हम क्या करेंगे, फिर हम बेसिकली इंटर करवा लेंगे बी की वैल्यू, तो सी इन बी करेंगे तो अब हमारी बी की वैल्यू एंटर हो जाएगी। आ, थोड़ा सेम रखने के लिए हमने दा हटा दिया। अब क्या करेंगे, अब अगर हम अपने प्रोग्राम को रन करें तो ये हमारा एंटर दी वैल्यू, अगर मैं इसे क्लियर करूं किल टर्म, अब अगर मैं इसे रन करूं ये हमारा फ्रेश आ गया, enter the value of A बोल रहा है। अगर मैं ए की वैल्यू फाइव देता हूँ, फिर ये क्या बोल रहा है, enter the value of B, फिर अगर मैं सिक्स देता हूँ तो ये हमारा इलेवन प्रिंट हो जा रहा है। अगर हम ध्यान से कोड के स्ट्रक्चर को देखें, सबसे पहले क्या होगा, इंट मेन के अंदर हमारा आएगा कंपाइलर। यहाँ पे हमने बोला इंट ए बी, तो ए और बी दो हमारा वेरिएबल बना देंगे। उसके बाद क्या होगा, उसके बाद हमने बोला C out enter the value of A, तो enter the value of A print हो जाएगा, फिर लाइन ब्रेक होगा। फिर हमने बोला सी इन ए, तो ए की वैल्यू ए में स्टोर हो जाएगी जो पहली वैल्यू एंटर हम करेंगे। जैसी वैल्यू उसको मिल जाएगी वो क्या प्रिंट, उसके बाद वो नेक्स्ट लाइन पे आएगा। नेक्स्ट लाइन में उसको क्या इंस्ट्रक्शन मिलेंगे, enter the value of B, C out enter the value of B, तो ये बेसिकली हमारा ये प्रिंट कर देगा। नेक्स्ट लाइन में सी इन बी लिखा है तो वो बी की वैल्यू इनपुट करा लेगा। फिर हमने एक और वेरिएबल बनाया सम, सम में हमने क्या किया, ए प्लस बी स्टोर किया, उसके बाद हमने सी आउट सम कर दिया। अब अगर हम चाहते हैं ये सम हमारा डिस्प्ले करने से पहले हम लिखना चाहते हैं द, द सम इज, तो हम क्या करेंगे, सी आउट के बाद आएंगे, इंसर्शन के बाद कोट्स लगाएंगे आ, इस टाइप का। अब यहाँ पे हम कोट्स के अंदर क्या लिखेंगे, द सम इज, उसके बाद हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे क्या प्रिंट करा देंगे, सम, उसके बाद हम एंडल करा देंगे। अब अगर ध्यान से देखें हम तो होगा क्या, यहाँ पे सी आउट में आएंगे, उसके बाद यहाँ पे उसे एक स्ट्रिंग मिल रहा है। स्ट्रिंग मतलब जो कोट्स के अंदर रहती है वो स्ट्रिंग होती है और string as it is print होती है। अगर मैं यहाँ पे पचास स्पेस ऐसे दे दूंगा तो ये इसी वे में प्रिंट होगी। तो यहाँ पे हमने एक स्ट्रिंग लिख दी ताकि हमारा प्रोग्राम अच्छा लगे। अब अगर मैं इस प्रोग्राम को फिर से रन करता हूँ, रन रन करने के दो वेज हैं। उससे पहले मैं इसे क्लियर कर देता हूँ।
हाँ, अब अगर मैं इसे रन करता हूँ तो सबसे पहले बोल रहा है enter the value of A. अगर मैं 11 देता हूँ, बी की वैल्यू 12 देता हूँ, तो ध्यान से देखो दस सम इज 23 हमारा आ गया। तो ये हमारा बेसिक स्ट्रक्चर था प्रोग्राम का, एक सिंपल input output वाला प्रोग्राम। तो इन strings की मदद से हम user को इंस्ट्रक्शंस देते हैं क्या करना है। सबसे पहले हमने बोला enter the value of A, तो वो कुछ एंटर करेगा, सेम बी, इस टाइप से हम इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। तो ये हमारा बेसिक प्रोग्राम था input output का, और कैसे हम यूज़ करते हैं वेरिएबल्स को। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे ऑपरेटर्स को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं। ऑपरेटर्स हमारे प्लस, माइनस, डिवाइड, कई प्रकार कंपैरिजन ऑपरेटर, असाइनमेंट ऑपरेटर्स। उसके अलावा आप गीक्स फॉर गीक्स के कोर्स पे रजिस्टर कर दीजिए, वहाँ पे बहुत सारे आर्टिकल्स हैं। कैसे रजिस्टर करना है लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया fork CPP का, उसे आप क्लिक करिए। तो आपको क्या करना है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, यहाँ पे मैं दे दूंगा C++ course link, इस पे क्लिक करना है आपको। ये आपका न्यू विंडो ओपन करेगा। मेरा ऑलरेडी यहाँ पे एनरोल्ड है तो मेरा डायरेक्टली ओपन हो गया है। आप सभी का एनरोल्ड नहीं होगा तो यहाँ पे आएगा रजिस्टर नाउ, उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपको ये कोर्स मिल जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है, मॉड्यूल 1 पे जाना है। मॉड्यूल 1 जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे राइटिंग फर्स्ट C++ program, आप इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। उसके बाद C++ data types, ये पूरा आर्टिकल पढ़ सकते हैं। उसके बाद थर्ड आर्टिकल जो है हमारा Basic Input Output, आप इसे पढ़ सकते हैं। तो यहाँ तक आप पढ़ सकते हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप प्रॉब्लम्स में जा सकते हैं। जैसे हेलो वर्ल्ड अब आपसे लिखते आता है तो आप यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे सिर्फ एक लाइन ऐड करनी, cout हेलो वर्ल्ड। तो ये अब आपसे आता है तो आप इसे कर सकते हैं। तो ये वाली प्रॉब्लम कर सकते हो, यहाँ से आप प्रॉब्लम्स कर सकते हैं। तो आप ट्राई करिएगा हेलो वर्ल्ड वाली प्रॉब्लम। उसके अलावा the new line problem try कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बेसिकली एंडल का यूज़ करना है या फिर स्लैश एन का, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में डीप में बता दूंगा एंडल और स्लैश एन। उसके अलावा आप क्विज में जा सकते हैं और यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। तो ये आप कर सकते हैं। उसके अलावा कॉन्टेस्ट जब आपका मॉड्यूल 1 ख़त्म हो जाए वो कर सकते हैं। तो जाइए इस कोर्स पे रजिस्टर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसका यूज़ कीजिए। इसके अलावा आप HackerRank पे जा सकते हैं और वहाँ पे सेम चीज़ कर सकते हैं। तो HackerRank पे जा सकते हैं और यहाँ पे आप ज-, आप जब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको C++ मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करिए। अगर मैं दिखाऊं सॉल्व प्रॉब्लम्स, तो ये जो पहली प्रॉब्लम है से हेलो वर्ल्ड, ये आप कर सकते हैं। input output, ये सभी प्रॉब्लम्स कर सकते हैं। तो आप जाइए HackerRank पे और गीक्स फॉर गीक्स पे रजिस्टर करिए कोर्स के लिए और प्रॉब्लम्स करना स्टार्ट कर दीजिए। I hope आपको समझ आ रहे होंगे वीडियो। तो कोडिंग करते रहिए। Thank you for watching.